दोस्तो भगवान कृष्ण और राधा रानी का नाम एक साथ लिया जाता है और हर मंदिर में उनकी तस्वीर नजर आती है। लोग पूजा करते वक्त कामना करते हैं, उनके दामपत्य जीवन में कृष्ण और राधा जैसा प्यार बना रहे। जबकि राधा और कृष्ण की शादी हुई ही नहीं थी। कृष्ण और राधा ने अलग-अलग लोगों से विवा किया और अपना दामपत्य जीवन जिया। लेकिन बावजूद इसके उनकी पूजा साथ में की जाती है और कल्यूब में भी वह प्रेम का सबसे बड़ा उदाहरण है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर राधा कृष्ण ने शादी क्यों नहीं की थी। और राधा श्री कृष्ण की मामी कैसे बनी अगर नहीं तो चलिए जानते हैं इस विडियो में। धार्मिक पुराणों के अनुसार जब भगवान कृष्ण वरिंदावन छोड़ कर जा रहे थे तब उन्हें राधा जी से वादा किया था वह लोट कर आएंगे। लेकिन उनकी मुलाकात रुक्मणी से हो गई जो की उन्हें मन ही मन अपना पती मान चुकी थी। जब रुक्मणी का विवाह किसी और से हो रहा था तो कृष्ण ने वहां जाकर स्वन्य रुक्मणी से विवाह कर लिया। पौरारे कथा के अनुसार राधा जी भगवान कृष्ण से उम्र में ग्यारा महीने बड़ी थी और दोनों का एक दूसरे के प्रती आध्यात्मिक लगाव था। इसलिए उन्होंने कभी शादी नहीं की। भगवान कृष्ण और राधा ने एक दूसरे से शादी न करने का फैसला इसलिए किया था क्योंकि उनका ऐसा मानना था कि प्रेम और विवाह एक दूसरे से बिलकुल अलग है। यह साबित करने के लिए कि प्रेम शरीर से नहीं बलकी भक्ती और शुद्धता के साथ होता है। दोनोंने एक दूसरे से शादी न करके प्रेम की परम भक्ती को पूरे विश्व के सामने रखा। कुछ मान्यताओं के अनुसार, राधा खुद को कृष्ण जी के लिए सही नहीं मानती थी क्योंकि वह एक गाय चराने वाली थी। इसलिए वह भगवान श्री कृष्ण से शादी न करने के अपने फैसले पर अटल थी। शास्त्रों में इस संबन्द में कई तरह की धानाय प्रजलित हैं। कोई कहता है कि राधा कोई और नहीं श्री कृष्ण का ही एक रूप थी। विद्वान कहते हैं कि सकंद पुराण में श्री कृष्ण को आत्माराम कहा गया है अर्थात जो अपनी आत्मा में ही रमन करते हुए आनन्दित रहता है। उसे किसी अन्यती आवशक्ता नहीं है आनन्द के लिए। उनकी आत्मा तो राधा ही है। अता राधा और कृष्ण को कभी अलग नहीं कर सकते हो फिर विवा होना और बिछडने का सवाल ही नहीं उठता। श्री कृष्ण ने ही खुद को दो रूपों में प्रकट किया है। यह भगवान का एक मनोरम रूप है। पुराणों में उनके इस रूप को रहस्य, आध्यात्म और दर्शन से जोड कर देखा गया। गहमा वैवर्थ पुराण के मुताबिक राधा जी का विवाह यशोदा के भाई रायान गोपा से पहली ही तै हो चुका था। और वहां रिष्टे में कृष्ण जी की मामी लगने लगी थी। यहां भी एक वज़ा है जो कि राधा कृष्ण का विवाह नहीं हो पाया। मान्यता है कि राधा जी भगवान कृष्ण से आध्यात्मिक प्रेम करती थी और इसलिए उन्होंने अपना घर छोड़ दिया था। जिसके बाद उनकी परचाई वहां रह गई थी और माना जाता है कि गोपा का विवाह राधा जी की उसी परचाई से हुआ था। राधा जी ने कभी शादी नहीं की। गर्क सनहिता के मताबिक कृष्ण जब बचपन में नंद बाबा की गोद में खेल रहे थे। तभी उन्हें एक अद्भुच शक्ती का आभास हुआ जो कोई नहीं बलकी राधा थी। वो तुरंथी बाल अवस्था को छोड़ कर योवनावस्था में आ गए। ऐसा माना जाता है कि इसी समय ब्रहमा जी ने राधा कृष्ण का विवाह करवाया था। विवाह होने के बाद सब कुछ सामान्य हो गया। विवाह के बाद ही ब्रहमा जी और राधा जी भी अंतरध्यान हो गए और कृष्ण भी अपनी बाल अवस्था में वापस आ गए। पौराणिक कथाओं के अनुसार राधा को रुकमणी का आध्यात्मिक अवतार भी माना जाता है। अब इन कथाओं की माने तो राधा कृष्ण का विवाह सीधे तोर पर तो नहीं हुआ लेकिन दोनों जीवन भर एक दूसरे से प्रेम करते रहे।